Hello friends, welcome to kajal's Kitchen. आज हम बनाएंगे cup cake, वो भी बाजार जैसी झटपट से बनने वाली रेसिपी के साथ, और इसे हम बनाएंगे इडली स्टीमर से। आज हम वन ingredients से बनाएंगे हमारी cup cake. तो चलिए बनाते हैं आज की ये रेसिपी। तो यहाँ हमने एक बड़ा बाउल लिया है, इसके अंदर हमने एक कप जितना केक का प्रीमिक्स लिया है। चॉकलेट वाला जो आता है वो लेना है। यहाँ आप वेनिला भी ले सकते हैं। इसके अंदर अब डालेंगे हम वन चौथाई जितना oil. यहाँ आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ हम इसके अंदर डाल देंगे वन चौथाई जितना oil. यहाँ मैंने मूंगफली का oil लिया है, आप चाहे वो ले सकते हैं। और हमने यहाँ लिया है वन टेबलस्पून जितना चीनी का पाउडर, थोड़ा स्वीटनेस के लिए। और अब डालेंगे वन चौथाई जितना पानी। हमने एक बाउल जितना प्रीमिक्स लिया था, वन चौथाई कप हमें पानी डालना है, बिल्कुल इस तरह से। यहाँ हमें पाँच मिनट लगातार अच्छे से परफेक्टली मिक्स कर देना है। तो यहाँ हमारा बैटर एकदम बनकर तैयार है। तो यहाँ हमने लिया है cup cake का जो मार्केट में मिलता है वो स्टैंड लिया है। तो इसमें हम oil से ग्रिप कर देंगे सारी कटोरियों को और एक प्लेट में ले लेंगे। अब यहाँ हम लेंगे बटर पेपर, उसकी साइज़ का हमने कट कर लिया था। तो इसके अंदर हम डाल देंगे सब में बटर पेपर। बटर पेपर से हमारी cup cake आसानी से निकल जाती है। यहाँ आपके पास ये स्टैंड नहीं है तो यहाँ आप एक कटोरी भी ले सकते हैं, छोटा ग्लास भी ले सकते हैं। तो यहाँ हम आधा कप बैटर डालेंगे जिससे हमारी केक फूल के अच्छे से बन जाएंगी। तो यहाँ हम डालेंगे जो सिल्क डेयरी मिल्क सिल्क आती है वो डालेंगे बीच में। तो यहाँ हमने ऐसे छः टुकड़े लगा दिए हैं और डाल देंगे इसके अंदर, बिल्कुल इस तरह से। यहाँ आपको डेयरी मिल्क नहीं डालनी है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ हमने जो बचा हुआ है वो बैटर इसके ऊपर डाल देंगे जिससे हमारा परफेक्टली बन जाए। तो यहाँ आपको बिल्कुल इस तरह से ऊपर परफेक्टली डाल देना है। तो इसे प्लेट को हम अच्छे से ऐसे डिप कर देंगे, बिल्कुल इस तरह से। तो यहाँ हम इसे स्टीम कर लेंगे। तो यहाँ इडली स्टीमर लिया है, इसके अंदर हम डाल देंगे सब कटोरियों को। तो यहाँ हमें स्टीमर को पाँच मिनट पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो सारी कटोरियों को हम इस स्टीमर में रख देंगे और आठ से दस मिनट के लिए इसे स्लो फ्लेम में ही पकने देंगे। यहाँ आप बड़े तपेले में प्लेट रख के भी इसे स्टीम कर सकते हैं। तो यहाँ हम इसको ढककर कवर कर लेंगे। यहाँ हमारी दस मिनट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि बढ़िया सी हमारी cup cake पक चुकी है। इसे आप देख सकते हैं कि एकदम बढ़िया सी जाली वाली cup cake बनी हुई है। तो यहाँ हम एक प्लेट में सारी कटोरियों को बाहर निकाल देंगे। बनी है ना ओवन जैसे ही हमारी cup cake. तो इस पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, जिससे हमारा स्टैंड आसानी से निकल जाए। तो पाँच मिनट हो चुकी है तो पूरी किनारी हमें इसे प्रेस करके पूरी सावधानी से बाहर निकाल देनी है। और इसमें हमने बटर पेपर डाला था, वो निकाल देना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारी एकदम पफी और सॉफ्ट और जाली वाली ब्रेड बनकर तैयार है। तो आप ये ज़रूर बनाना। यहाँ सब कटोरियों को हम निकाल देंगे पूरी सावधानी से स्टैंड के बाहर। बटर पेपर निकालते जाना है। तो बनकर तैयार है हमारी ब्रेड। अब हम क्रीम बनाएँगे। तो यहाँ हमने एक कप जितना wiping cream लिया है। इसे आइसक्रीम फेंटने की मशीन आती है, इससे हम फेंट लेंगे बिल्कुल इस तरह से। तो यहाँ हमें एक कप wiping cream में हमें क्रीम तीन कप जितना बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारा एकदम पफी ऐसा क्रीम बनकर तैयार है। तो यहाँ हम मशीन को कर देंगे बंद और आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट बनी है हमारी ये क्रीम। तो चलिए इसे हम डिज़ाइन बनाएँगे। तो यहाँ हमने एक कॉर्न बैग लिया है, बिल्कुल ऐसा आता है वो। यहाँ हमने एक डिज़ाइन वाला नोज़ल लिया है, आपको जैसी डिज़ाइन पसंद है वैसा नोज़ल ले सकते हैं। तो यहाँ हमें कॉर्न बैग में थोड़ा सा कट कर लिया है और एक ग्लास में रख के बैग को होल्ड पर रख दिया है। तो यहाँ सारी क्रीम इसके अंदर डाल देंगे बिल्कुल इस तरह से परफेक्टली। तो यहाँ हमें सब क्रीम को डाल दिया है कॉर्न बैग में। तो चलिए अब हम cup cake की डिज़ाइन बनाएँगे। तो यहाँ हल्का सा प्रेस करके थोड़ा सा बाहर निकाल देना है। तो यहाँ हमें जो केक बनाई थी वो प्लेट ले लेंगे और इसके ऊपर ऐसे बिल्कुल इस तरह से हमें डिज़ाइन बनानी है। आपको जैसी पसंद है वो वैसे भी आप डिज़ाइन बना सकते हैं।
एकदम इजी है हमारी ये cup cake. इसे आप ज़रूर बनाना और झटपट से बन जाएगी, एकदम परफेक्टली बन जाएँगी और टेस्ट भी बाहर जैसा ही आएगा। तो आपको और आपके बच्चे को भी पसंद आएगी। बच्चे तो मांग मांग कर खाएँगे ये सब सारी केक। तो आप देख सकते हैं कि बढ़िया सी डिज़ाइन बनकर तैयार है। तो यहाँ हमें इसके ऊपर ऐसे बॉल्स डालेंगे जिससे हमारी केक बढ़िया सी और सुंदर लगेगी। तो यहाँ आप यहाँ चॉकलेट चिप्स भी डाल सकते हैं। तो यहाँ हमारी केक बनकर तैयार है। इसे हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।